Hello students, good morning. I am your SS teacher Sushma ma'am. Beta, how are you? I hope you are fit and fine and doing your homework regularly and properly. Today we start chapter 9, our past history, the making of regional culture. Chapter 6, 7, 8 second term का जो हम कंप्लीट कर चुके हैं। उम्मीद है आपने वो वीडियो ध्यान से सुना होगा और लेसन को समझा होगा। ओके, अब हम making of regional culture lesson nine our past का स्टार्ट करने जा रहे हैं। रीजनल कल्चर होता है क्षेत्रीय संस्कृति, यानी कि अलग अलग एरिया की जो कल्चर है, संस्कृति है, उसका निर्माण कैसे हुआ उसके बारे में हम रीड करेंगे। वीडियो को ध्यान से सुनना है एंड समझना है। One of the commonest ways of describing people is in term of the language they speak. लोगों के बारे में बताना या उनका वर्णन करने का एक सबसे अच्छा तरीका है, कॉमनेस्ट जो वेज है, तरीका है, वो लोगों को उन्हीं की लैंग्वेज में समझाना, जिस लैंग्वेज का वो प्रयोग करते हैं, जिस भाषा का, जिस बोली का वो प्रयोग करते हैं, उसी भाषा से उन लोगों की संस्कृति, कल्चर के बारे में हम पता लगा सकते हैं। When we refer to a person as a Tamil or an Oriya, अगर हम किसी व्यक्ति को तमिल या उड़िया कहते हैं कि आप तमिल के हो, आप उड़ीसा के हो, तो उससे हमें उनकी लैंग्वेज से पता चलता है। This usually mean that he and she speak Tamil और ओरिया। जो आदमी है या औरत है, हम तभी उसका पता लगा सकते हैं जब वो स्पीक बोलता है, तमिल लैंग्वेज बोलता है या ओरिया लैंग्वेज बोलता है। Lives in Tamil Nadu and Orissa, अगर तमिल लैंग्वेज यूज करता है तो तमिलनाडु में रहता है, ओरिया लैंग्वेज यूज करता है तो उड़ीसा में रहता है। तो हम उनकी लैंग्वेज से ही उनके एरिया के बारे में जान सकते हैं और उसके एरिया के बाद उनकी संस्कृति के बारे में जान सकते हैं। We also tend to associate each region with distinctive kinds of foods. तो इस प्रकार हम उस एरिया के कुछ खास जो फूड होते हैं, अलग अलग प्रकार के जो फूड होते हैं, क्लोथ होते हैं, पोइट्री होती है, डांस होता है, म्यूजिक है, पेंटिंग है, तो उनसे ही के बारे में उनकी जो चित्रकला है उनसे ही हम उनके बारे में जान सकते हैं कि किस प्रकार का खाना वहाँ प्रयोग होता है, किस प्रकार के कपड़े, कविताएँ, नृत्य, संगीत, पेंटिंग, इनसे ही हम उन लोगों की जो अलग अलग उनकी क्वालिटीज़ हैं उनके बारे में हम पता लगा सकते हैं। Sometime we take these identify for granted and assume that they have existed from time immemorial. तो कई बार हम इन उनकी जो पहचान होती है, आइडेंटिटीज होती है, उनको ये मानकर या सोचकर चलते हैं कि वो काफ़ी लंबे समय से इसी प्रकार से अस्तित्व में है, कि वो काफ़ी लंबे सालों से इसी प्रकार की संस्कृति में वो रह रहे हैं, ये ऐसा हम सोचते हैं, मान लेते हैं। However, the frontiers separating region have Over time and in fact are still changing. लेकिन अलग-अलग एरिया की जो बाउंड्रीज हैं, सीमाएँ हैं, वो बनने में उस समय की कुछ टाइम पीरियड की भूमिका होती है। यानी कि किसी एरिया में जो बदलाव आते हैं तो उसकी बाउंड्री पहले क्या थी, अब कितनी बढ़ चुकी है, तो टाइम के अकॉर्डिंग, टाइम पीरियड के अकॉर्डिंग उसमें बदलाव आते रहते हैं। What we understand as regional culture today are often the product of the complex process of intermixing of local tradition with ideas from other part of the subcontinent. तो इसमें हम क्या देखते हैं कि क्या समझने की कोशिश करते हैं, रीजनल कल्चर, जो क्षेत्रीय संस्कृतियाँ हैं उनको समझने की कोशिश करते हैं। आज हम किसको, तो कई जो संस्कृतियाँ हैं वो समय समय के साथ बदली भी हैं और हम ये सोच लेते हैं कि वो आज भी बदल रही हैं। ये जो रीजनल कल्चर है ये एक डिफिकल्ट प्रोसेस है, कॉम्प्लेक्स प्रोसेस यानी डिफिकल्ट प्रोसेस है जो कल्चरल में बदलाव आते रहते हैं। लोकल ट्रेडिशनल यानी कि वहाँ के लोगों की जो परंपराएँ हैं, लोग जिन परंपराओं को लोग पुराने समय से मानते आ रहे हैं, या ये जो हमारा जो सब कंटिनेंट है इसके जो विचार हैं वो अदर पार्ट्स में यानी कि किसी और दूसरे जगह जाकर वहाँ के विचारों को हम यहाँ अपना लेते हैं या हमारे विचारों को कोई और वहाँ जाकर अपना लेता है। तो इस प्रकार हमारी संस्कृति में भी बदलाव आ रहे हैं और बदलाव होते आए भी हैं। As we will see, some tradition appear specific to some region, other seem to be similar across region, and yet other derives from older practice in the particular area but take a new form in other region. तो इस प्रकार हमें देखते हैं कि कुछ एरिया की जो कल्चरल एक्टिविटीज़ हैं या ट्रेडिशनल हैं, आइडियाज़ हैं, वो एक जैसे लगते हैं हमें, कभी-कभी लगते हैं कि किसी स्पेसिफिक एरिया के अंदर। इस प्रकार कुछ अन्य जो उनकी ट्रेडिशन है, परंपराएँ हैं, कुछ इलाकों की पुराने रीति रिवाजों से ही तो निकली हैं, वो पुराने रीति रिवाजों के अकॉर्डिंग वो अपने में बदलाव किए हैं, परंतु कुछ अलग एरिया में जाकर उन्होंने कुछ नया रूप ले लिया है। यानी कि कुछ एरिया में तो पुरानी जो परंपराएँ हैं उन्हीं को अपनाए हुए हैं, थोड़ा बहुत बदलाव बदलाव करके। कुछ एरिया में जो पुरानी ट्रेडिशन है या एक्टिविटीज़ हैं उनको नया रूप दे दिया गया है। तो हम इसी तरह से जो बदलाव आए हैं या किसी एरिया में किसी कल्चर का डेवलपमेंट हुआ है, उसी के बारे में हम आगे रीड करेंगे।
अब हम करते हैं Chera and the development of Malayalam. जो चेर चीफ है, हेड है, मुखिया है, या मलयालम जो लैंग्वेज है उसका डेवलपमेंट या विकास कैसे हुआ। Let us begin by looking at an example of the connections between language and region. यहाँ हम एक एग्जाम्पल के द्वारा समझने की कोशिश करेंगे कि जो लैंग्वेज और एरिया के बीच में कनेक्शन है, जुड़ाव है, संबंध है, वो कैसे रहता है। एक एरिया में जो लैंग्वेज है उसका आपस में क्या संबंध है। Chera kingdom of Mahodayapuram was established in the nineteen century in the south western part of the peninsula. जो हमारा पेनिसुला है इंडिया का, उसके दक्षिणी पश्चिमी भाग के में महोदयपुरम जो चेर का एक राज्य था, part of present day Kerala, जो आज केरला हमारा जो स्टेट है उसका एक पार्ट है। तो पहले ये किसका नाम क्या था? महोदयपुरम था। जो चेर चीफ है या किंग थे उनका एक पार्ट था। ये हमारे साउथ और वेस्टर्न पार्ट में है, जो आज के हमारे केरला में है। It is likely that Malayalam was spoken in this area. तो उस हमारा जो एरिया है केरला के अंदर, आज भी वहाँ मलयालम भाषा इस इलाके में स्पोकन बोली जाती है। The rulers introduce the Malayalam language and scripts in their inscription. तो वहाँ के जो राजा थे, शासक थे, उन्होंने जो मलयालम लैंग्वेज थी या स्क्रिप्ट लिपि का प्रयोग अपने इंस्क्रिप्शन में, जो अभिलेख लिखवाए थे राजाओं के द्वारा पत्थरों पर या जो बुक्स में, तो उनसे आज भी वो मिलती है। In fact this is one of the earliest example of the use regional language in the official record in the subcontinents. तो यह एक एग्जाम्पल दिया जाता है कि हमारे जो इंडियन सब कंटिनेंट्स है, भारतीय उपमहाद्वीप है, मलयालम भाषा का प्रयोग उस समय के ऑफिशियल रिकॉर्ड रखने के लिए प्रयोग किया जाता था। कौन सी भाषा का? मलयालम लैंग्वेज का। ओके, यानी कि जो रिकॉर्ड मिलते हैं वो इसी लैंग्वेज के मिलते हैं, उसमें ऑफिशियल रिकॉर्ड रखे जाते हैं। ये इसका एग्जाम्पल दे रखा है यहाँ पर। एट the same time, और उसी समय Chera also drew upon Sanskrit critic tradition. तो जो चेर शासक थे, जो संस्कृति की लैंग्वेज की ट्रेडिशन थी, परंपराएं थी, उनको भी अच्छी तरह से उन्होंने ग्रहण किया था। यानी कि लैंग्वेज यूज कर रहे थे मलयालम, लेकिन जो संस्कृत लैंग्वेज की परंपराएं थी उनको भी उन्होंने ग्रहण किया था। Temple theatres of Kerala which is traced to his period borrowed story from the Sanskrit epics. तो उस समय जो केरल का थिएटर था, रंगमंच था, या टेम्पल जो मंदिर थे, मंदिर रंगमंच जिसको बोलते हैं हम, वो उस टाइम की, उस परंपरा के टाइम, उस टाइम का जो टाइम पीरियड था उस समय बोरोड स्टोरी, तो उस स्टोरी को यानी कि उधार की तरह यूज किया जाता था। संस्कृत के जो महाकाव्य हैं उनकी जो कहानियाँ हैं, उन कहानियों के लिए टेंपल थिएटर में, रंगमंच में उन कहानियों का प्रयोग किया जाता था। जैसे पहले मंदिर में कहानियाँ सुनाई जाती थी, अब तो थिएटर अलग अलग है, सिनेमा अलग है, लेकिन पहले केरल के मंदिरों में कहानियाँ सुनाई जाती थी। वो कहानियाँ कहाँ से ली गई थी? संस्कृत की जो महाकाव्य है वहाँ से ली गई थी। The first literary work in the Malayalam, जो पहला मलयालम भाषा का प्रयोग किया गया था अबाउट द ट्वेल्थ सेंचुरी, बारहवीं शताब्दी में, are the directly indebted to Sanskrit, जो संस्कृत से ली गई थी। Inter interestingly enough a fourteen century text, चौदहवीं शताब्दी में एक बुक और लिखी गई थी जिसका नाम है Leela Tilakam, dealing with the grammar and poetics compose in Manipravalam. जो लीला तिलकम एक ग्रंथ लिखा गया था जो व्याकरण और काव्य शास्त्र का विषय है, यानी कि इसमें ग्रामर, व्याकरण और पोइटिक्स, काव्य पोई, पोइम लिखी गई है, कंपोज किया गया इसमें, इसको मणिप्रवालम शैली में लिखा गया था। कौन सी में? बुक का नाम है तिलक, लीला तिलकम। कौन सी शैली में लिखा गया है? मणिप्रवालम। मणिप्रवालम का मीन्स है, शब्द अर्थ क्या है? डायमंड एंड कोराल्स, यानी कि हीरा और मूंगा। Referring to the two language, इसमें दो लैंग्वेज का यूज किया गया है, एक संस्कृत लैंग्वेज और दूसरी रीजनल लैंग्वेज। तो ये समझ में समझाने का ये एग्जाम्पल दिया गया है कि जो महोदयपुरम एरिया था उस समय का, चेर मुखिया थे उस समय, तो उस समय भी वहाँ दो भाषाएं यूज की जाती थी, एक वहाँ की मलयालम अपनी जो लैंग्वेज थी और एक संस्कृत भाषा को भी वहाँ पर प्रयोग किया जाता। तो संस्कृत भाषा में जो बुक लिखी गई थी वो लीला तिलकम लिखी गई थी। कौन सी शैली थी? मली परवा, परवालम में। मणिप्रवालम का मीन्स यहाँ डायमंड एंड कोराल्स, हीरा और मूंगा लिया गया है। हीरा यहाँ पर संस्कृत और कोराल्स यहाँ पर जो रीजनल लैंग्वेज थी मलयालम, उसका प्रयोग किया गया है। तो समझ में आ गया होगा। रूरल एंड रिलीजियस ट्रेडिशनल, जो शासक थे या धार्मिक परंपराएं थी। अब हम यहाँ धार्मिक परंपराओं में जगन्नाथ के से रिलेटेड एग्जाम्पल देखते हैं। जगन्नाथ जो टेम्पल है उड़ीसा, जगन्नाथपुरी के नाम से जो जाना जाता है, तो इसके बारे में हम यहाँ कुछ समझते हैं। इन अदर रीजन, दूसरे एरिया में, दूसरे क्षेत्रों में regional cultural grew around religion tradition, जो धार्मिक परंपराओं से विकसित हुई थी कुछ संस्कृतियां, किससे जुड़ी हुई थी? जो संस्कृतियां किससे जुड़ी हुई थी? रिलीजन से, धर्म से। The best example of this process, इसका सबसे जो बेस्ट एग्जाम्पल है कल्ट ऑफ जगन्नाथ। यहाँ जगन्नाथ का है जो उड़ीसा पुरी में, उसके संप्रदाय से, literally lord of world a name of Vishnu, जहाँ पर जिसे लॉर्ड ऑफ वर्ल्ड, दुनिया का मालिक बताया जाता है विष्णु भगवान को। जगन्नाथ का जो मंदिर है उड़ीसा के अंदर, उसमें जो भगवान विष्णु की पूजा की जाती है उसको संसार का मालिक बताया गया है एट पुरी उड़ीसा के अंदर। To date and local tribes people make the wooden image of the deity which suggests that the deity was originally local gods who was later identified with Vishnu. तो अब इसमें क्या बताया गया है, जगन्नाथ टेंपल के अंदर जो लकड़ी की मूर्ति बनाई गई है, वुडन इमेज, जो लकड़ी की मूर्ति बनाई गई है, प्रतिमा बनाई गई है, वह वहाँ के स्थानीय लोगों के द्वारा बनाई गई है, जो ट्राइबल पीपल थे, जनजातीय लोग थे, उनके द्वारा बनाई गई है। जिसका क्या अर्थ होता है, क्या मतलब है कि जो जगन्नाथ भगवान हैं वो एक स्थानीय देवता थे, लोकल भगवान मानते थे वो उसको, और बाद में उसको विष्णु का रूप मान लिया गया था। तो बाद में उसको विष्णु भगवान का रूप मान लिया गया था। पहले उन्होंने ऐसे ही प्रतिमा बना दी अपने स्थानीय देवता के लिए, और ये जो नीचे मूर्ति दिखाई गई है इस प्रकार से मूर्ति बनाई और बाद में उसको विष्णु भगवान के रूप में आइडेंटिफाई कर दिया। इन द ट्वेल्थ सेंचुरी, बारहवीं शताब्दी में one of the most important ruler of the Ganga dynasty, जो गंगा का एरिया है, गंग वंश में एक इम्पोर्टेंट, सॉरी गंगा नहीं, गंग रूलर था ये, गंग डायनेस्टी में अनंत वर्मन, शासक का नाम क्या है, अनंत वर्मन, डिसाइड टू, बारहवीं शताब्दी में एक इंपॉर्टेंट रूलर थे गंग डायनेस्टी के अनंत वर्मन, उसके द्वारा क्या डिसाइड किया गया, उसके द्वारा डिसाइड किया गया erect a temple for Purushottam Jagannath at Puri. तो उसने कहा कि मैं पुरी में पुरुषोत्तम जगन्नाथ के लिए एक मंदिर बनवाने का, जो, जो पुरी में जगन्नाथ मंदिर बनवाया गया है ये अनंत वर्मा के द्वारा बनाया गया था, उसने डिसाइड किया था पुरी के अंदर। सबक्वेंटली इन ट्वेल्व थर्टी में किंग अनंग भीमा थर्ड, अनंग भीम जो थर्ड थे, उन्होंने अपना जो शासन था वो किसको कर दिया था, kingdom to the deity and proclaims himself the deputy of the god. और उसने अपना राज्य पुरुषोत्तम जगन्नाथ यानी भगवान को अर्पित कर दिया था और स्वयं को जगन्नाथ का डिप्यूटी यानी कि उसका प्रतिनिधि मान दिया, अपने आप को घोषित कर लिया। यानी कि राजा तो वो था लेकिन उसने भगवान को अपने आप को समर्पित कर दिया और भगवान के नीचे अपने आप को उसने नियुक्त कर लिया था। ये किसकी बात कर रहे हैं हम, अनंग भीम थर्ड की बात कर रहे हैं। नेक्स्ट ये जो टेंपल दे रखा है जगन्नाथ का टेंपल है पुरी के अंदर, ये इसकी पिक्चर है। एज द टेंपल गेन, ये यहाँ पर दिया गया है, an important as a centre of pilgrims. जो टेंपल बन जाता है वो किसके लिए इंपॉर्टेंट जगह बन जाती है, तीर्थ यात्रा के लिए, तीर्थ स्थल की जो यात्रा करते हैं पिलग्रिम्स होते हैं, साधु होते हैं, संन्यासी होते हैं, उनका एक मुख्य केंद्र बन जाता है। Its authority in social and political matter also increase. इसकी जो सामाजिक और राजनीतिक मामलों में इसकी जो इम्पोर्टेंस वो बढ़ जाती है किसकी? मंदिर की। All those who conquered Orissa, जितने भी शासक थे जिन्होंने उड़ीसा को जीता था, such as Mughal, Maratha and English East India Company, यानी कि जिन्होंने उड़ीसा पर अपना शासन किया था, मुगलों ने किया था, मराठों ने किया था, ईस्ट इंडिया कंपनी जो ब्रिटिशर थे उनके द्वारा किया गया, attempt to gain control over the temple, वो सब क्या चाहते थे? अपना मंदिर पर कंट्रोल करना, कि जो टेंपल है उस पर कंट्रोल करना चाहते ताकि जो वहाँ पैसा, गोल्ड, सिल्वर आता था वो उनके कंट्रोल में रहे। They felt that the would this would make their rule acceptable to the local people. तो मंदिर पर कंट्रोल होने के बाद तो वहाँ की जो जनता है, स्थानीय जनता है, उनके शासन को स्वीकार करेगी। तो वो क्या मानते हैं? वो मंदिर को सब कुछ मानते हैं वहाँ के लोग। तो इस प्रकार अगर मंदिर पर कंट्रोल होगा राजा का तो जनता पर अपने आप ही हो जाएगा। तो इस प्रकार हमने किसके बारे में रीड किया? जगन्नाथ का जो टेंपल है उसके बारे में रीड किया, और जो हमने लीला तिलकम बुक है उसके बारे में रीड किया, दो लैंग्वेज में जो लिखी गई थी। अब हम जो राजपूत हैं, राजपूत की जो स्टोरी है, ट्रेडिशन है, उनके बारे में, उनकी सूरवीरता के बारे में, the Rajput and the tradition of heroism, यानी कि उनकी जो सूरवीरता की कहानियाँ हैं, परंपराएँ हैं, उनके बारे में हम यहाँ रीड करेंगे। इन the nineteen century, उन्नीसवीं शताब्दी में, the region that constitutes most of the present day Rajasthan, तो उन्नीसवीं शताब्दी का जो एरिया की हम बात कर रहे हैं, जो आज हमारा राजस्थान के एरिया में है, was called Rajputana by the British. अंग्रेजों के द्वारा इसको राजपूतों का एरिया कहा जाता था, समझा जाता था। जो राजस्थान का एरिया है उसको राजपूतों का एरिया समझा जाता था। While this may suggest that this was an area that was inhabited only or mainly by the Rajput. तो इस प्रकार यह समझा जाता था कि यह एरिया जो यह प्रदेश है जहाँ केवल प्रमुख रूप से राजपूत ही रहते थे। This is only party to partly true, यह बात सत्य भी है। There were several group who identify themselves as Rajput in many area of northern and central India. तो वहाँ के जो नॉर्थन और सेंट्रल मध्यवर्ती भारत के अनेक एरिया के लोग अपने आप को क्या कहते हैं? राजपूत कहते हैं। And of course there were several peoples other than Rajput who live in Rajasthan. और जो दूसरे व्यक्ति हैं जो राजस्थान में रहते हैं, राजपूतों के अलावा, राजस्थान में राजपूतों के अलावा जो व्यक्ति रहते हैं, However, the Rajput are often recognized as contributing to the distinctive culture of Rajasthan. तो अक्सर यह माना जाता है कि राजपूतों ने राजस्थान को एक विशेष संस्कृति प्रदान की है, एक डिस्टिंक्टिव कल्चर प्रदान किया है किसको? राजस्थान को। तो ये हम राजपूतों के बारे में और राजस्थान के एरिया में के बारे में रीड कर रहे हैं। These cultural tradition were closely linked with the ideas और एस्पायरेशंस ऑफ रूलर। तो ये जो परंपराएँ हैं, वहाँ की जो कल्चरल ट्रेडिशन है, शासकों के आदेशों, आदर्शों और अभिलाष उनके जो आइडियल्स थे, आदर्श थे, उनके एस्पायरेशन थे, उनकी जो प्रेरणा करने वाली जो थी बातें, वो शासकों से प्रेरित हैं। From about the eighteen century, अब हम यहाँ आठवीं शताब्दी के बारे में बात कर रहे हैं। Most of the present day state Rajasthan, आज का जो हमारा राजस्थान है was ruled by the various Rajput family, कई राजपूत परिवारों के द्वारा वहाँ पर शासन किया गया है। जैसे पृथ्वीराज, जिसके बारे में हमने चैप्टर सेकंड में रीड किया है, वाज वन रूलर्स, पृथ्वीराज वहाँ का एक शासक रहा। These rulers cherish the ideals of the heroes who fought valiantly, often choosing death on the battlefield rather than. तो वो जो ये राजपूत शासक थे, जो था ये पृथ्वीराज एक ऐसा ही रूलर था, ये शासक ऐसे सूरवीरों के जो आदर्श हैं, आइडियल्स हैं, अपने हृदय में उनकी आदर्शों को बनाए रखना चाहते थे और उन्हीं की तरह युद्ध भूमि में बहादुरी से लड़ते हुए मरने की अच्छा लगता है उनको, यानी कि किसी के सामने हारने से अच्छा है, किसी के सामने घुटने टेकने से अच्छा है कि युद्ध में बहादुरी से लड़ते हुए मारा जाए। Then face defeat, यानी कि हार के सामना करने के बजाय अपने आप को हारते हुए युद्ध में मारा जाना पसंद करते थे। Story about Rajput heroes were recorded, जो राजपूतों की कहानियाँ हैं उनको कई बार रिकॉर्ड करके रखा जाता है, सुरक्षित रखा जाता है, उनके गीत या कविताओं को कहानियों के रूप में उनको रखा गया है। पोइम्स एंड सॉन्ग गीतों के रूप में, which were recited by specially trained minstrel. तो ये जो कहानियाँ हैं, कविताएँ हैं, सॉन्ग्स हैं, ये किसके द्वारा रिसाइटेड किए जाते थे? जो ट्रेन मिनिस्ट्रल्स होते थे, जो जिनको हम चारण भाट बोलते हैं, यानी कि जो चारण भाट हैं वो घूमते रहते हैं, वो अपने पुराने शासकों की कहानियाँ किस्से लोगों को सुनाते रहते हैं, उनकी कविताओं के बारे में, गीतों के बारे में बताते, गीतों के द्वारा या कविताओं के द्वारा उनकी प्रशंसा करते हैं। These preserve the memories of the heroes were expected to inspire other to follow their example. तो ये जो गीतों के द्वारा या कविताओं के द्वारा उन सूरवीरों की यादों को सुरक्षित रखते हैं और ये उनको सुनाकर आज लोगों से आशा करते हैं कि वो जो जनता है उन सीर सूरवीरों की जो कहानियां उनको सुनकर प्रेरित हो और उनको और ज़्यादा प्रोत्साहित करने की कोशिशें करते हैं, इंस्पायर करते हैं और उनको फॉलो करने की कोशिश करते हैं। Ordinary people were also attract by the story. जो साधारण जनता होती है वो प्रेरित होती है, आकर्षित होती है उनकी कहानियों से। Which often Depicted dramatic situation. कई बार तो ये अक्सर नाटकीय स्थितियाँ होती हैं, स्वामी भक्ति होती है, लॉयल्टी होती है, फ्रेंडशिप होती है, लव होता है, वेलोर होता है, एंगर होता है। तो इन कहानियों से कई स्वामी भक्ति देखने को मिलती है, मित्रता देखने को मिलती है, प्रेम, शौर्य, गुस्सा, ये सब उनके चित्रों से पता चलता है कि किस प्रकार उन सूरवीरों के चित्र, कविता, गीत बनाए गए हैं ताकि लोगों को इंस्पायर किया जा सके। Did women find a place with these stories? क्या औरतों को भी इन कहानियों में कहीं स्थान दिया गया है? औरतों की भी प्रशंसा की गई है। Sometime they figure as the cause for conflict. कई बार ये झगड़े के कारण भी बन जाते हैं। As man fought with one another to either win to protect. कई बार जो पुरुष हैं औरतों को जीतने के लिए या उनकी रक्षा के लिए आपस में क्या करते हैं, प्रोटेक्ट करने के लिए या जीतने के लिए आपस में लड़ाइयाँ लड़ते हैं। Womens, womens are also depicted as following their heroic husband in both life and death. तो वो जो औरतें हैं उनके बारे में भी कहीं कहीं चित्रित किया गया है, लिखा गया है कि जो औरतें हैं वो अपने हीरोइक हस्बैंड्स यानी कि अपने सूरवीर पतियों के लिए जीवन मरण दोनों का अनुसरण करती थी। प्रैक्टिस ऑफ सती यानी कि जीवित रहते उनके साथ रहती थी और मरने के बाद उनके साथ सती हो जाती थी। Immolations of the widows on the funeral pyre of their husband यानी कि जब किसी औरत का हस्बैंड एक्सपायर हो जाता था, मर जाता था, तो वह विधवा अपने मृतक पति के साथ जिंदा अग्नि की जो चिता होती है उसमें जल जाती थी। तो वो उनकी भी कहानियां कई बार लिखी गई हैं, चित्रित की गई हैं। शो दोज, ये मैप में दिया गया है कि राजपूतों का जो एरिया था या हम जिन के बारे में बातें कर रहे हैं कि कौन-कौन से जो जैसे हमने यहाँ बात की केरल का, महोदयपुरम के बारे में, उड़ीसा के बारे में, बंगाल, कोलकाता के बारे में, और हम राजपूतों के बारे में जो बातें कर रहे हैं तो उस एरिया के यहाँ पर दिया गया है। Who followed the heroic ideals often had to pay for it with their lives. तो जो क्या थे, जो उनके सूरवीर पति थे, सूरवीर, तो ऐसे ही जो कहानियां दी गई हैं उन कहानियों के अकॉर्डिंग फॉलो हीरोइक आइडियल, जो सूरवीरों के आदर्श हैं उनको फॉलो करने के लिए, आदर्शों को बलिदान, आदर्शों का पालन करने के लिए and pay for with their lives, और अपने जीवन का किस प्रकार बलिदान करना होता था ये उन कहानियों के द्वारा पता चलता था। Beyond regional frontier the story of Kathak. तो हम ये कथक की स्टोरी के बारे में बाद में रीड करेंगे, वीडियो ज़्यादा बड़ी हो जाएगी, वीडियो का ध्यान से सुनना है, लेसन को समझना है। Okay students, thank you.